प्रसून एग्रोप हर खरीदारी पर पाई निश्च तो फार आप दाई है और कुलू मनाली इसका मेन के अंदर था तो थोड़ी सी अपनी भी भागीदारी हम इसमें निश्चित करना चाहते हैं आज हमारे पास इस बाल मेले के तहत 6,000 रुपे के करीब इकठे हुए हैं वो हम जैसे सरकार को इसमें डोनेशन कर देंगे जो एक रैड क्र रहे हैं उसके साथ जैसे आप विकास की बात करते हैं मेन जैसे आपको पता है कि स्कूल का नाम संसकार है मेरा मेन मोटो यही रहता है कि बच्चों को जैसे संसकार दिये जाएं साथ में जैसे आपको पता है कि नशा नशा आजकल बहुत फैल चुका है मुझे जैसे में बहुत बुरी तरीके से आ गए हैं तो हम इसमें बच्चों को जैसे मैं लगभग डेली ही प्रेयर में कुछ ना कुछ समझाती हूं कि बच्चों पढ़ाई तो जैसे हो जाएगी पढ़ाई आप कर लेंगे साथ में जैसे मेने की संसकार और नश्य से जैसे आपने दूर पहले हमारे समय में तो एक दो ही तरह के नश्य होते थे अब आपको पता है कि किस किस तरह के भ्यानक नश्य हैं उन सब नश्यों के बारे में बच्चों को मैं बताती हूं जैसे चिट्टा है भांग है शराब है जैसे बॉंड है कही तरह के नश्य है कि इन सब चीजों से बच्चों आपने दूर रहना है और एक बाल मेले का मेरा मेने उदेश्या भी था जैसे हम लोग जैसे बच्पन में हम जैसे मैं अपने परिवार की बात करूंगी तो हम हमें जैसे 5-10 रुपे ही मिलते थे जब हम छोटे थे तो उसी तरह मैं बच्चों को बोलती हूं कि हमार साथ के बच्चों को 100-200 भी मिला करते थे 300 वी तो पर हम 10 रुपे में ही गुजारा करते थे अपने पेरेंट्स को किसी ने भी तंग नहीं करना है हमने सिरफ बच्चों से 50-50 रुपे बनाए थे मंगाए थे वो बच्चों ने अपने क्लास टीचर के पास दिये थे फिर हमन में जैसे कुपन बनाए थे वो ही बच्चों को जैसे आज हमने में मोटो ये भी था कि कुपन से किस तरह से ख्रीदारी की जा सकती है आज की डेट में भी 5-5 रुपे में धन्यवाज हिंज है वार